आए चलते हैं हम अपने नेक्स्ट न्यूमेरिकल 6.4 की तरफ। A 500 gram stone is thrown up with a velocity of 15 meters per second. Find its potential energy at its maximum height, kinetic energy when it hits the ground. अच्छा, इस न्यूमेरिकल में मैं आपको एक बात बताऊं कि जो हमारे पास मैक्सिमम हाइट होती है ना, वहाँ पे potential energy is equal to the total kinetic energy होती है, ठीक है। जो हमारे पास टोटल काइनेटिक एनर्जी होती है ना, वो पूरी की पूरी कन्वर्ट हो गई होती है पोटेंशियल एनर्जी में, और उस पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी बिल्कुल ज़ीरो होती है। तो अब इस न्यूमेरिकल को हम करेंगे किस तरह कि मैं आपको ना इसका जो पार्ट नंबर 2 है काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे, और हम अपना जो पार्ट नंबर 1 है उसमें हम ये लिख देंगे कि जो पोटेंशियल एनर्जी है वो इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी होती है, तो वो भी सेम ही होगी। तो आए ज़रा इसको फाइंड करते हैं। आपके पास मैस है 500 ग्राम्स और वेलोसिटी आपके पास 15 मीटर्स पर सेकेंड। आपने इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करनी है, ठीक है। तो इसका जो पार्ट नंबर 2 है जिसमें हम लोग काइनेटिक एनर्जी फाइंड करने लगे हैं, तो आपको काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला बताना चाहिए, हाफ ऑफ एम वी स्क्वायर। आप इसको ग्राम्स को किलोग्राम में जो ऐसे यूनिट्स हैं उसमें कन्वर्ट कर लें तो ये इक्वल आएगा 0.5 किलोग्राम के। तो आप जब इसके अंदर मैस 0.5 पुट करेंगे और वेलोसिटी 15 का स्क्वायर पुट करेंगे तो आपके पास काइनेटिक एनर्जी आएगी इक्वल टू 56.25 जाउल्स के। और आपने इसके पार्ट नंबर 1 में ये चीज़ बतानी है कि जो potential energy at maximum height होती है वो इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी होती है, तो हेंस पोटेंशियल एनर्जी जो होगी वो भी मेरे पास 56.25 जाउल होगी। मगर आपने पेपर में ये चीज़ पहले बता देनी है अगर आपसे इतना पूछी हो। ये जस्ट आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी इक्वल होती हैं, तो आप जस्ट काइनेटिक एनर्जी निकालें और वही पोटेंशियल एनर्जी के इक्वल कर दें।